तो गाइस इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल करने से पहले आपको अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे रजिस्टर होना अनिवार्य है, यानी कि अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और इसका यहीं से फॉर्म जो है वो अप्लाई होगा गाइस। तो सबसे पहले अप्रेंटिसशिप पे रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा आप न्यू पोर्टल पे, याद रखिएगा न्यू पोर्टल पे किए हैं तभी आप एलिजिबल अप्लाई करने के लिए। आप अभी तक अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो आप कर लीजिए। सबसे पहले इसकी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से देखकर स्टेप बाय स्टेप मैंने बताया कि इसका अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद जब आपको रजिस्ट्रेशन शिप जो है करने के बाद रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, वहाँ पे अपना इंटर ईमेल आईडी या फिर जो आपका कैंडिडेट कोड दिया गया है यहाँ पे सिंपली जो है। तो गाइस इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल करने से पहले मैं बता दूं आपको अप्रेंटिसशिप पोर्टल से ही इसका ऑनलाइन फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे आपका रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। आप अभी तक नहीं किए अप्रेंटिसशिप का रजिस्ट्रेशन न्यू पोर्टल वाले पे, जो कि apprenticeship India dot O R G पर आप न्यू, जैसे ओल्ड वाले पोर्टल थे apprenticeship dot government dot in पर, तो वो मान्य नहीं रहेगा। आप न्यू पोर्टल पे आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, अदरवाइज अभी तक नहीं किए तो आप कर सकते हैं। वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी कैसे इसका रजिस्ट्रेशन फुलफिल करना, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। जैसे आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह मिल जाएगी। आपको यहाँ पर सिंपली लॉगिन करना है। लॉगिन करने से यहाँ पर आपको ईमेल आईडी और जो आपने आप पासवर्ड क्रिएट करेंगे जो रजिस्ट्रेशन करते समय, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके डिक्लेरेशन में इसको लॉगिन करना है। आप पहले से ही कर चुके हैं तो आराम से इसको फिल करके लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद आपका यहाँ पे प्रोफाइल शो करने लगेगा गाइस, आपने कहाँ कहाँ पे एप्लीकेशन अप्लाई किया आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि मैं अब बता दूं कि इतने जगह जगह से ये रिया शर्मा ने यहाँ पर अप्लाई किया है, जो कैंडिडेट का मैं आपको दिखा रहा हूँ, और कहाँ से आपको यहाँ पर जो अपॉर्चुनिटीज़ के लिए इन्वाइटेशन जो है वो आ चुका है। तो देख सकते हैं यहाँ से इनको इनविटेशन आ चुका है, यानी कि यहाँ पर ये अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। उनके लिए यहाँ पर जो अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे रिसीव कर दी जाती है। यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल भी चेक कर सकते हैं, आपने क्या क्या डेटा फिल किए हैं, और दोबारा यहाँ पर अपडेट भी करते रह दीजिएगा। या ध्यान रहिए आप अपडेट करते ही रहिएगा, जैसे कि आपका कुछ न्यू चेंजेस होता है तो यहाँ पर अपडेट कर, कर दीजिएगा तो ज़्यादा ही बेटर होगा। चलिए फाइनली मैं बता दूँ इसका जो यहाँ पर जो कैसे आपको एयरफोर्स का जो ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है। सबसे पहले आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर जो ऊपर में अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़ आपको शो कर रहा है, इस पर क्लिक कीजिएगा तो ऑलरेडी यहाँ पर दिखाई देगा प्रेजेंट में कितना कितने अप्रेंटिसशिप यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है। आप देख सकते हैं पैंसठ हज़ार उनहत्तर अभी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है। यहाँ से कौन कौन सी वैकेंसीज निकाली गई है, आज ही के डेट में अपलोड की गई है, आप देख सकते हैं इसे, जो कि यहाँ पर तमिलनाडु से निकाली गई है। उसके बाद यहाँ पर जहाँ पर आपको लगे कि मैं किस पोस्ट के लिए, यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन की आउट की गई है तो आपको लगे कि मैं अप्लाई कर सकता हूँ तो अप्लाई आप कर लीजिएगा। आप देख सकते हैं इसी तरह से। तो चलिए हम एयरफोर्स की बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको सर्च बार में आपको क्लिक करना है, जो एस्टैब्लिशमेंट नेम है यहाँ पर, यहाँ पे आपको एयरफोर्स क्लिक कर देना है। तो एयरफोर्स आप जैसे यहाँ पे सर्च कीजिएगा, जितने भी एयरफोर्स है आप देख सकते हैं सिंपली में आ जाएगा फोर बार में four B R D air force station Kanpur.
इस पर आपको क्लिक कर लेना है, क्योंकि जो यहाँ से ही वैकेंसीज अपॉर्चुनिटीज़ अभी आउट की गई है। तो सिंपली आप देख सकते हैं नौ अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे आउट की गई है। इससे पहले ही मिल जाएगा आपको इलेक्ट्रिशियन यहाँ पर के लिए, उसके बाद यहाँ पे फिटर है, नेक्स्ट यहाँ पे आपका मैकेनिस्ट के लिए निकाली गई है, वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक के लिए है, वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक के लिए फिर आपको यहाँ पर दोबारा मिल जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पे कारपेंटर के लिए है, सीट मेटल वर्कर के लिए, टर्नर के लिए है, वेल्डर के लिए है। यहाँ पर इतनी पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है। तो आपका जो भी ट्रेड है आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए, तो अपने हिसाब से यहाँ पर चेक कर लीजिएगा। जैसे कि मैं मान लीजिए मैं इलेक्ट्रिशियन के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं व्यू कर लेता हूँ। तो वैकेंसी से फुल डिटेल्स आपके बारे में यहाँ पर बताया गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं कहाँ पे आपका लोकेशन होने वाला है। कानपुर में ही लोकेशन होगा जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो वर्किंग डेज कितनी रहेगी, कौन सा ट्रेड है, इलेक्ट्रिशियन है तो इलेक्ट्रिशियन में कितनी वैकेंसी है, दस वैकेंसी है। स्टाइपेंड आपको कितनी मिलेगी सिंपली बताया भी गया है, आपको छः हज़ार से लेकर सात हज़ार के बीच में मिलेगी। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकता है। एन बेनिफिट मिलेगा तो जी ज़रूर मिलेगा आपको एन का बेनिफिट्स। उत्तर प्रदेश में ही आपकी लोकेशन होगी। कौन अप्लाई कर सकता है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं। सिंपली जो टेंथ पास किया हुआ है इस पर रजिस्ट्रेशन किए हैं तो आप एलिजिबल अप्लाई करने के लिए। साइंस एंड मैथमेटिक्स आपका उसमें सब्जेक्ट होना चाहिए टेंथ में। अदरवाइज कई सारे यहाँ पर जो है अलाउंस आपको दिख जाएंगे जो आप कर सकते हैं, किसकी किसकी आपको सुविधा यहाँ पर जो है वो मिलने वाली है। और इसी तरह आप जो भी ट्रेड से बिलोंग करते हैं उस ट्रेड में देख लीजिएगा आप कि जैसे आप कौन से ट्रेड के लिए आप एलिजिबल हो। और यहाँ पर आईटीआई वाले तो अप्लाई कर ही सकते हैं, ध्यान रखिएगा ये सिर्फ टेंथ के लिए नहीं, आईटीआई आपने पास आउट किया, इलेक्ट्रिशियन ट्रेड है आपका, तो आपको ज़्यादा बेनिफिट्स आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि आप आईटीआई फिटर से किए हैं तो भी आपको बेनिफिट्स मिलेगा। टेंथ वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जब आप पास आउट होंगे अप्रेंटिसशिप दोनों का यहाँ पर सेम रहेगा, लेकिन जब आपको निकाल दिया जाएगा वहाँ से तो अधिक बेनिफिट्स आपको आईटीआई वाले स्टूडेंट को ही देखने को मिलेगा गाइस। तो चलिए मैंने सब कुछ देख लिया है, आप भी देख लीजिएगा। आपको लगे कि मैं अप्लाई करना चाहता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्लाई फॉर दिस अपॉर्चुनिटीज़, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद सैनी लोकेशन आपको यहाँ पर बोला जाएगा, तो आप देख सकते हैं प्राइमरी लोकेशन ऑप्शन आएगा, जो भी ऑप्शन आएगा यहाँ पर दीजिएगा, उसके ओके कर दीजिएगा। ओके करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्लाइड सक्सेसफुली बता दिया गया, यानी कि आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो चुका है। अब मैं इसे कैसे चेक करूँ कि मेरा फॉर्म यहाँ पर जो इन्वाइट कर दिया गया है, फिर से वापस आप डैशबोर्ड में आइएगा। डैशबोर्ड आने से पहले आप आने के बाद आपको दिखेगा यहाँ पे सात अपॉर्चुनिटीज़ थी जहाँ पे मैं अप्लाई कर दिया था, यहाँ पे आठ दिख रहा है। तो सबसे पहले आठ दिख रहा है तो कहाँ कहाँ से दिख रहा है, सबसे पहले ही आपको मिल जाएगा कि मैंने यहाँ पर अप्लाई कर दिया हूँ। इलेक्ट्रिशियन आप देख सकते हैं, इलेक्ट्रिशियन का ट्रेड है four B R D air force station Kanpur. तो आप देख सकते हैं मैंने आज ही अप्लाई किया है। आप यहाँ पे फाइनली देख सकते हैं ये सब भी अभी पेंडिंग है, आपको यहाँ से आती है तो ये सक्सेस बता देगा गाइस। तो फाइनली गाइस इतना सारा ही मात्र प्रोसेस है Indian Air Force में अप्रेंटिसशिप के लिए फॉर्म अप्लाई करने का प्रोसेस। सबसे बड़ा प्रोसेस आपको रजिस्ट्रेशन करना, आपने पहले रजिस्ट्रेशन कर लिया तो आप आसानी से इजीली आप इसे फिल कर सकते हैं। होपफुली गाइस ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, लाइक कीजिएगा, इसे अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट पाने के लिए। फिलहाल मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।